नमस्कार दोस्तों, मैं सुजय कुमार और आपके अपने चैनल SUJAY FANTASY में आपका स्वागत है। तो भैया जैसा कि मैंने आपको अभी तक सुबह से दो मैचेज इसी लीग के कवर किया और ये तीसरा मुकाबला है और इसको भी हम लोग ढंग से कवर करने वाले हैं। Minor league T20 का है, एम ओ आर और बी आर के बीच में खेला जाना है। इस वीडियो में आपको क्या क्या मिलने वाला है वो आप पहले जान लो। फैंटेसी टीम मैच पर वो full stat trump card analysis और लास्ट में हम लोग डिस्कस करेंगे dream11 की एक अच्छी सी टीम। ठीक है, ये दोनों टीम के आपको कैप्टन भाई साहब दिख जा रहे हैं। अब चलो इनके प्लेयर का स्टैट्स वगैरह अच्छे ढंग से चेकआउट करते हैं, समझते हैं क्या कहानी है क्या नहीं है। उसके बाद फिर हम लोग लास्ट में dream11 की टीम तो डिस्कस करने ही वाले हैं। Minor league T20 ये सारा कुछ आपको ये सीरीज़ में चलने वाला है। साढ़े तीन बजे ये रात को आपको मैच होता हुआ दिखेगा। सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही इसमें देखने को मिलने वाली है कि साढ़े तीन बजे रात का है मैच, जब दमदार है, शानदार है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तीन बजे आपको अलार्म लगा लेना है, चाहे तीन पंद्रह में भी आप लगाओगे ना तो टीम मैं आपको telegram पर दे दूंगा, तो आराम से आप टीम ले लेना। एक सौ उनतीस रन यहाँ पर एवरेज स्कोर बनते हैं। बारिश की कोई संभावना आपको देखने को नहीं मिलने वाली है। किस ग्राउंड पे होने वाला है तो church assist park Morrisville USA में होने वाला है। स्लोवर साइड स्पिनर को यहाँ पर ज़्यादा मदद मिलता है, तो ध्यान रखना। सारे इतने सारे बात लिखने का मतलब छोटा सा मैंने आपको अच्छे ढंग से समझा रखा है, ठीक है। और telegram चैनल से आपको ज्वाइन कर लेना है, ऐसा करके आपको चैनल मेरा दिख जाएगा SUJAY FANTASY कर करके आराम से जाकर के ज्वाइन करना, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आपको पहले वीडियो को समझ लो, खुद से टीम बनाओ। ग्रैंड लीग जीतना है तो आपको वीडियो देखना ही पड़ेगा और ऐसे देख करके आप telegram चैनल से जाकर के ज्वाइन कर लेना। बाकी सारा कुछ मैं आपको फाइनल टीम तो वहीं पे दे दूंगा। अब चलो दोनों टीमों के प्लेयर के स्टैट्स वगैरह चेकआउट करते हैं, फिर समझते हैं किसको रखना है किसको ड्रॉप करना है और उसके बाद फिर dream11 पे टीम पे चलेंगे। तो फर्स्टली हम लोग डिस्कस करने वाले हैं बाल्टीमोर रॉयल्स जो कि बी ए आर की जो टीम है ना उसके बारे में। तो चलो एक एक प्लेयर के बारे में डिटेल से प्रिडिक्ट इलेवन है मेरे अकॉर्डिंग, अभी के लिए इनके playing 11 में चेंज वगैरह आपको होता हुआ दिखेगा और जो भी बंदे अच्छे होंगे ना उसी के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, बाकी सारे के बारे में डिस्कस नहीं करेंगे, ठीक है। हालांकि मैं सारे प्लेयर का स्टैट्स दिखाऊंगा लेकिन बंदे अच्छे नहीं। जैसे देखो परगत सिंह है, इनका रिसेंटली रिकॉर्ड जो भी मैंने यहाँ पर लिख रखा है ना वो लास्ट के फाइव मैचेस के इनके परफॉर्मेंस लिख रखा है, इनका कुछ खास स्टैट्स नहीं है अभी के लिए, तो मैं बिल्कुल भी प्रीफर नहीं करने वाला। और राइट हैंड बैट्समैन आपको दिखने के लिए स्टाइलिंग का क्या है बैटिंग करने का वो भी मैंने यहाँ पर सारे बंदे का लिख रखा है, ठीक है। तो चलो डिटेल से बात करते हैं। पॉल पाल्मर, इनका देखोगे तो जीरो रन जीरो विकेट, सत्ताईस रन उन्नीस रन तिरपन रन और एक सौ चौवालीस रन। तो पॉल पाल्मर को आप लेकर के जा सकते हो, इंपॉर्टेंट बंदा बन सकता है, लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है और आपके लिए अच्छा खासा पिक यहाँ पर बनता हुआ दिखेगा। इंपॉर्टेंट है बंदा, आपके लिए अच्छा खासा ठीक रहने वाला है। साहिल कपूर कुछ खास नहीं दिखेगा। ऋत्विक बहेरा, आप इनका देखो, ऋत्विक बहेरा का देखोगे तो पैंतालीस रन बनाया है, बाकी कुछ खास स्टैट्स नहीं है, राइट हैंड बैट्समैन है, अपने टीम में नहीं लेकर के जाना है, रिस्क टेकर हो तो ग्रैंड लीग में ट्राई करना। और उसके बाद आते हैं अब्दुल्ला हद मलिक, विकेट कीपिंग सेक्शन से दिखेगा, उनचास बनाया है और उसके अलावा देखोगे तो पाँच चार जीरो पच्चीस बनाया है, बाकी कुछ खास इनका स्टैट्स नहीं है, ठीक है। तो आराम से आप इनको ग्रैंड लीग में ही प्रीफर करो। अब आते हैं जसकरण मल्होत्रा पे, इनका कुछ खास स्टैट्स नहीं है, विकेट कीपिंग सेक्शन से दिखेगा लेकिन इंपॉर्टेंट नहीं बनेगा। रविंदर सिंह छियासी बनाया है, इकतीस बनाया है, उनतीस बनाया है और पच्चीस बनाया है। तो रविंदर सिंह को आप थोड़ा सा लेकर के जा सकते हो, थोड़ा सा आप इनके बारे में सोच सकते हो, इंपॉर्टेंट बंदा बन जाएगा। तो पाल, पॉल पाल्मर के बाद रविंदर सिंह ही मुझे अच्छा खासा प्लेयर दिखा है, तो आप इनको प्रीफर करके लेकर के जा सकते हो। उसके बाद आता है कैमरॉन डेलपॉट। हालांकि देखो ये बंदा बड़े बड़े मैचेस खेल रखा है और शायद लगता है स्कॉटलैंड या आयरलैंड का खिलाड़ी है, उसमें से उसी धन मतलब उधर ही की तरफ से कोई होने वाला है, लेकिन बंदा कुछ खास स्टैट्स नहीं है, तो प्रीफर करना चाहते हो तो करना, वरना आप ग्रैंड लीग में ट्राई करना। आदित्य भरद्वाज मुझे कुछ खास नहीं लगा है। फिर यहाँ पे सैमी गोत्र, इनका भी कुछ खास नहीं है। आर्यन बत्रा सात रन बना रहा है। भैया ये कुछ खास स्टैट्स नहीं तो फिर इनके बारे में बात करने से तो कोई वीडियो लंबा करने से तो कोई फ़ायदा है नहीं, ठीक है। कियोन जोसेफ आपको दिखेंगे, सिर्फ एक मैच में इनको विकेट नहीं मिला है, ठीक है, बाकी सारे मैच में इनको विकेट मिल रखा है, एक विकेट, तीन विकेट, दो विकेट और एक विकेट। प्रॉब्लम है राइट आर्म मीडियम फास्टर आपको अच्छा खासा बॉलिंग करता हुआ दिखेगा, इंपॉर्टेंट बंदा है, बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं करना है कियोन जोसेफ को, लेकर के जाना है अपने टीम में, ठीक है। नीचे आते हैं सरबजीत लड्डा, लेग ब्रेक है, आपको बॉलिंग करता हुआ दिखेगा, एक दो विकेट, जीरो विकेट, दो विकेट, दो विकेट, इंपॉर्टेंट, बिल्कुल इंपॉर्टेंट। सरबजीत लड्डा, ये याद रखना, बंदे को लेके जाना है। कियोन जोसेफ इंपॉर्टेंट है, लेके जाना है। नीचे आते हैं तो सेड़े पाड़मल दिखेंगे, कुछ खास नहीं है। विपुल शर्मा, सारे मैच में बंदे को विकेट है, ठीक है, सारे मैच में बंदा विकेट निकाला है, यहाँ भी दो विकेट, यहाँ भी एक विकेट, यहाँ भी एक विकेट, यहाँ भी एक विकेट, यहाँ दो विकेट। तो भैया लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, जैसा कि मैंने आपको हर बार बोलते आ रहा हूँ कि लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स जो भी बॉलर होता है ना, वो बहुत अच्छा खासा आपको परफॉर्मेंस करके देगा, तो ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट है, लेकर के जाना अपने टीम में, ठीक है। प्रांटो अहमद, नाम क्या है याद रखना, विपुल शर्मा। उसके जाते हैं प्रांटो अहमद, तैंतालीस रन जीरो विकेट है इनका और चार विकेट निकाला है। राइट आर्म फास्टर आपको बॉलिंग करता हुआ दिखेगा, ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट पिक बन सकता है, बन सकता नहीं है, बनेगा। प्रांटो अहमद लेकर के जाना है आपको। उसके जाते हैं नील नरवेकर, ये भी बंदा आपके लिए अच्छा खासा है, लेफ्ट ऑफ स्पिन आपको बॉलिंग करता हुआ दिखेगा और इंपॉर्टेंट बंदा बनेगा। हर मैच में विकेट तो निकाल ही लेता है, तीन विकेट, एक विकेट, दो विकेट, ध्यान रखना। डरवल ग्रीन, आप इनका देखोगे तो इनको कैसे ड्रॉप कर दोगे, कैप्टन मेरा यही रहने वाला है शायद, मैंने आपको पहले ही बताता रहा हूँ। देखो मैं जब चलूँगा ना ड्रिल पे तो कैप्टन वाइस कैप्टन वहाँ पे नहीं बताऊंगा, तो यहाँ पर मैंने कैप्टन वाइस कैप्टन आपको बता दे रहा हूँ कि कैप्टन मैंने इन्हीं को बना करके लेकर के जाना है। बहुत अच्छा खासा प्लेयर है, इक्यासी रन छः विकेट है, टेस्ट में ही बना के आ रहा है, दस रन दो विकेट है, बयालीस रन दो विकेट और छियालीस रन तीन विकेट है। राइट आर्म मीडियम फास्टर आपको बॉलिंग और बैटिंग स्टाइलिंग का राइट हैंड बैट्समैन है, ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट बंदा आपके लिए बनेगा। ओंकार जोन कुछ खास नहीं बनेगा, बाकी सारे बंदे के मैंने सारे डिस्कस कर दिया है, जितने भी इनके टीम में स्क्वाड में प्लेयर है वो सारा कुछ मैंने आपको डिस्कस कर दिया है। अब हम लोग जो नेक्स्ट वाले टीम है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। उससे पहले मैं बता दूं कि अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो जल्दी से आपको क्या करना चाहिए, वीडियो को लाइक करना चाहिए। तो वीडियो को लाइक करो और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाकर ऑल करके जुड़ जाना। रोजाना इस तरह के वीडियो आपको हमारे चैनल पे दिखेंगे और जो भी वीडियो मैं डालता हूँ ना उसके मैचेस भी अच्छे होते हैं, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि सब्सक्राइब कर लोगे, नोटिफिकेशन आ जाएगा तो आपको पता भी चल जाएगा कि भैया कौन से मैचेज अच्छे हैं, ठीक है। तो चलो अब हम लोग चलते हैं नेक्स्ट टीम, उसके बारे में डिस्कस करते हैं, फिर चलेंगे ड्रिल पे। तो अब हम लोग डिस्कस करने वाले हैं मोरिस विले रैप्टर्स। चलो अब इनके बारे में डिस्कस करेंगे। प्रेडिक्ट इलेवन इनका ये है, रोहन फाड़के, ये आपके लिए उतना कुछ खास नहीं दिखेगा, हालांकि अगर आप रिस्क टेकर हो, हालांकि बंदा बॉलिंग करता है, लास्ट के तीन मैच में बॉलिंग किया, तीन विकेट भी निकाला है, तो आपके लिए इंपॉर्टेंट प्लेयर बन सकता है, तो ध्यान रखना, लेकर के जाना चाहते हो तो लेकर के जा सकते हो। नीचे आते हैं ट्रेवन ग्रिफिथ आपको दिखेंगे यहाँ पे, तो छब्बीस रन जीरो विकेट है, सत्रह रन एक विकेट है, सैंतालीस रन तीन विकेट है, दस रन एक विकेट और चौंतीस रन है। कुल मिलाकर के लेफ्ट हैंड बैट्समैन भी अच्छा खासा आपके लिए पिक बनने वाला है ट्रेवन ग्रिफिथ। इनको बिल्कुल भी ड्रॉप करने के बारे में मत सोचना, अच्छा खासा बनता है। बैटिंग बॉलिंग जो भी करता है ना उसको ड्रॉप करने से आप मतलब टेंशन में पड़ सकते हो। आदित्य घोड़े कुछ खास नहीं दिखेंगे, आदित्य गुप्ता कुछ खास नहीं दिखेंगे, रूबेन क्लिंटन कुछ खास नहीं दिखेंगे। ये सारे बंदे को बैटिंग वगैरह बहुत कम ही चांसेस है कि आते रहता था। मोहम्मद अब्दुल्ला शाह सात रन तेरह रन बनाया है तो इनका भी कुछ खास नहीं है। आदित्य पडाला हर मैच में विकेट इनको मिल रखा है, एक मैच को छोड़ दे तो लेफ्ट आर्म मीडियम पेसर है, अच्छा खासा आपको बॉलिंग करता हुआ दिखेगा, हर मैच में विकेट निकालता हुआ तो कंफर्म दिख जाएगा। तो इनको लेकर के जाना है अभी के लिए। तो मैं लास्ट में डिस्कस करेंगे जब चलेंगे ड्रिल पे, तो वहाँ पे मैं बताऊंगा रखना नहीं रखना है। डेन पियरडेट पहले बॉलिंग करेगा तो इंपॉर्टेंट है, वरना आप ड्रॉप भी कर सकते हो। राइट ऑफ ब्रेक बॉलिंग करता हुआ दिखेगा, अच्छा खासा आपके लिए प्लेयर बनता हुआ दिखेगा, ध्यान रखना, ठीक है। नीचे आते हैं भैया तो कार्तिकेय जगदीश आपको दिखेंगे। हर मैच में तो उतना कुछ खास परफॉर्मेंस है नहीं, लेकिन बंदा आपको करके देगा, राइट ऑफ ब्रेक है, इंपॉर्टेंट उतना कुछ बनेगा नहीं। अनीस राय कुछ खास नहीं बनने वाले हैं। उसके बाद आते हैं संजय स्टैनली। अब इनका देखो पैंतीस रन तीन विकेट इक्कीस रन है, तीन रन है, पंद्रह रन है और जीरो रन है, तो कुल मिलाकर उतना कुछ खास नहीं है। लेकिन अगर जगह रहेगा, अगर हमारे टीम में अगर एक आध दो प्लेयर के लिए जगह रहेगा ना, तो फिर मैं इनको प्रीफर जरूर करूँगा, ठीक है। बिकॉज बैटिंग बॉलिंग दोनों करते हैं भैया, बोलते बोलते सुबह से अभी तक वीडियो डालते डालते मिजाज ख़राब हो जाता है यार। कोई नहीं, हम लोग अच्छे ढंग से कवर करने वाले हैं। देखते हैं यहाँ पे नीचे देखेंगे तो यहाँ पर विनोद कुमार कंडा स्वामी दिखेंगे। तो गाइज फ़ोन वगैरह आ गया था, चलो कोई नहीं, यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। विनोद कुमार कैंडा स्वामी आपको दिखेंगे, इक्यावन चौवन बना बंदा बना रहा है, राइट आर्म फास्टर आपको बॉलिंग करता हुआ दिखेगा, इंपॉर्टेंट बन सकता है, ट्राई करना चाहते हो तो लेकर के जा सकते हो। उत्कर्ष श्रीवास्तव कुछ खास आपके लिए नहीं दिखने वाले हैं। अनिरुद्ध बोलीसेट्टी कुछ खास नहीं है, क्लीमेंट बेहरा कुछ खास नहीं है। इवरॉय डोयर का देखोगे तो लेकर के जा सकते हो, चार विकेट दो विकेट और यहाँ पे साठ रन जीरो विकेट है। राइट आर्म मीडियम फास्टर आपको बॉलिंग भी करता हुआ दिखेगा, इंपॉर्टेंट बनेगा, लेकर के जाना चाहते हो तो लेकर के जा सकते हो। फिर सरनम पी दिखेंगे, कुछ खास नहीं है। बाकी सारे प्लेयर का मैंने एक एक प्लेयर के बारे में डिटेल्स आपको समझाया है। आई होप अभी तक तो आप समझ ही गए होंगे किसको अपनी टीम में लेकर के जाना है, किसको ड्रॉप करना है, सारा कुछ मैंने आपको समझा दिया है। अब हम लोग आते हैं dream11 team के ऊपर और एक अच्छी सी dream11 की टीम बनाने का प्रयास करेंगे, देखेंगे किसको अपने टीम में लेकर के जा पा रहे हैं, किसको ड्रॉप कर पा रहे हैं, सारा कुछ, ठीक है। तो चलो भैया देखते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन से आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट पिक है जे मल्होत्रा। इनके अलावा किसी और के बारे में आपको नहीं सोचना है। वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो, ठीक है। फाइनल टीम आपको telegram में मिलेगी तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जल्दी जाकर के ज्वाइन कर लेना। यहाँ से हम लोग लेकर के जाएंगे पॉल पाल्मर को, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट पिक है। उसके बाद आते हैं नीचे देखेंगे तो ट्रेवन ग्रिफिथ, इनका सिलेक्शन बहुत ज़्यादा कम है भाई, तो कैसे आप इनको ड्रॉप कर सकते हो, बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है। प्रगट सिंह है, आप इनको लेकर के जाओ, बाकी मुझे और यहाँ से कोई खास नहीं है। रोहन फाटके का सिलेक्शन पता नहीं क्यों इतना ज़्यादा हाई है, लास्ट में जगह बनेगा तो रखेंगे वरना ड्रॉप कर सकते हैं। पेसर फ्रेंडली पिच होने वाला है, ध्यान रखना आप। ऑलराउंडर सेक्शन पे आते हैं तो कैंडा स्वामी, इनका सिलेक्शन बहुत ज़्यादा हाई है, आप इनको रखो। नड़वेलेकर है, आप इनको लेकर के जा सकते हो, बहुत इंपॉर्टेंट पिक बनने वाला है भैया। नीचे देखोगे तो और उतना, उतना कुछ खास, और एक विपुल शर्मा है, इनको कैसे भूल जाए भाई हम, बहुत ही तगड़ा वाला बंदा है, बहुत ही तगड़ा वाला बंदा है, ठीक है।
उसके बाद यहाँ पे आपको दिखेगा उत्कर्ष श्रीवास्तव, मुझे कुछ खास नहीं लगा है, बाकी यहाँ पे किसी को भी मैं प्रीफर नहीं करने वाला हूँ। बॉलिंग सेक्शन पे देखोगे तो कियोन जोसेफ हैं, एस लड़ा हैं, आप इनको लेकर के जाओ। डेवॉन ग्रीन यार, इनका सिलेक्शन देखो, एक परसेंट सिलेक्शन है बंदे का, और कितना तगड़ा वाला स्टैट्स है मैंने आपको दिखाया है। एक बंदे को और मुझे रखना है, आदित्य पटाला को रखूंगा मैं। और इस हिसाब से अभी के लिए ये टीम हो गई है, ये बिल्कुल भी फाइनल टीम नहीं है। फाइनल टीम आपको मिलेगा telegram चैनल पे, और कैप्टन वाइस कैप्टन सारा कुछ मैं आपको वहीं पे बताऊंगा। Because देखो एक तो मैंने कैप्टन आपको बताया था अभी, लेकिन टॉस के हिसाब से फिर चेंज वगैरह मैं कर सकता हूँ, तो जो भी होगा मैं बता दूंगा telegram पर। तो जल्दी जाकर ज्वाइन करना, जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नए ट्रिक वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, अपना ख्याल रखें दोस्तों, जय हिंद।